क्या ये लोग जिस कम्युनिटी की हम बात कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन जिसमें बिलीव पूरा भारतवर्ष करता है, क्या ये कम्युनिटी
कर लो, ये कभी नहीं हुआ।
कम्युनिटी क्या स्ट्रेटजिकली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को तोड़ने में विश्वास रखती है? और एक इंटरनल जो इन्होंने अपना कॉन्स्टिट्यूशन अडप्ट किया हुआ है, एक्सेप्ट किया हुआ है, जिसको ये ईमान कहते हैं, उसी को फॉलो अप कर रही है।
देखिए, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इतनी खामियां हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन का इस्तेमाल करके, डेमोक्रेसी का इस्तेमाल करके ही इस देश पर कब्जा कर रहे हैं, ये मत भूलिए। उनकी जो सोच है, ये जो आर्टिकल 25 से 30 तक जो क्लॉजेस हैं वो स्पष्ट हैं धर्मांतरण को मदद करने के लिए, माइनॉरिटीज़ तथाकथित प्रोटेक्शन ही नहीं बढ़ावा।
प्रोटेक्शन है सभी के लिए, यस,
हिंदुस्तान एकमात्र दुनिया का ऐसा देश है जहां state non Muslims, non Christians tax payer के पैसे से कन्वर्जन्स को फाइनेंस कर रही है। जब आप इमामों को तनख्वाहें देते हैं टैक्स पेयर के पैसे से, जब आप उनको लैंड ग्रांट्स देते हैं, जब आप उनको मॉडर्नाइज मदरसा के नाम पर करोड़ों अरब रुपया दे रहे हैं, जब आप बाईस हज़ार करोड़ मोदी सरकार ने special scholarship fund Muslim students के लिए किया, माइनॉरिटी क्या मुस्लिम्स और क्रिश्चियंस ही आए उसमें, वो ही और क्या।
minority मैक्सिमम वही लोग। जी
तो इसका मतलब ये तो आप बढ़ावा दे रहे हैं ना।
जी,
आईएएस की तैयारी के लिए खास पैसा दिया जा रहा है मुस्लिम्स को, क्रिश्चियंस को, कि आप आइए और उनका आईएएस जिहाद, यूपीएससी जिहाद जो है आप इसमें मुकम्मल कीजिए इसको।
बिल्कुल बिल्कुल
तो ये सरकार तो अभी केरल की खबर नहीं आई कि आरएसएस के कुछ लोगों ने वहाँ की जो ऑर्थोडॉक्स चर्च है उसके साथ सांठगांठ की है कि आपकी जो सबसे पुरानी चर्च है उसको करोड़ों रुपया लगा के हम रेनोवेट करेंगे, इसको नेशनल हेरिटेज का दर्जा देगा आर्कियोलॉजिकल सर्वे।
जी
और you know आज दिल्ली में भी कौन से मॉन्यूमेंट्स प्रोटेक्टेड हैं? इस्लामिक।
बिल्कुल।
तो मंदिरों से पैसा लूट के सरकार मंदिरों को अपने कब्जे में जकड़े है, वहाँ अरबों रुपया लूटे जा रही है और इनको आ, परोस रही है। तो इसका मतलब आप चाहते हैं कन्वर्जन बढ़े नौकरियों में इनके लिए। पहले तो ये था कि मुस्लिम में कोई जात पात नहीं होती, इनको काहे की कन्वर्जन, अब वो भी आपने कोटा इसमें डाल दिया। तो you are encouraging conversions, you are paying for conversions.
Constitution में सेकुलरिज्म को 75 में आई थिंक अडप्ट किया गया।
जिस तरीके से किया गया, मैं उस तरीके की चर्चा नहीं करना चाहता। लेकिन सेकुलरिज्म को अडप्ट करने के बाद पॉलिटिकल पार्टियों के रजिस्ट्रेशन के टाइम पे सभी पॉलिटिकल पार्टियाँ और उसके सदस्य एफिडेविट देते हैं कि हम सेकुलरिज्म, डेमोक्रेटिक सिस्टम
तो करें ना सेक्युलरिज्म।
और उसमें वही मैं वही मैं अब
ये सेक्युलरिज्म कहाँ है? नहीं नहीं, ये देखिए, ये शब्द इतना भद्दा घिनौना बना दिया है, इसकी, इसके पीछे इतनी भद्दी घिनौनी हरकतें हुई हैं कि उल्टी आती है इस शब्द से। सेक्युलर बन के तो दिखाइए, जैसे फ्रांस है, उसमें उसने कोशिश तो करता है कि स्टेट पावर और रिलीजन का बिल्कुल बीच में रास्ता आ, अलग हो, इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकते रिलीजियस कम्युनिटी स्टेट पावर में। वो करते हैं फिर भी, मुस्लिम्स आर वेरी स्मार्ट.
मैं मैं मैं
पर आप बताइए ना, कहाँ है सेक्युलरिज्म?
मैं वही बात करना चाह रहा था मैम।
है ही नहीं सेक्युलरिज्म।
मेरा क्वेश्चन है कि सेकुलरिज्म की शपथ लेने वाला हमारा हर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, हर member of legislative assembly Hindu, मुसलमान और सिख कैसे बना रह जाता है? वो पार्लियामेंट
नहीं नहीं नहीं, देखिए, सेक्युलरिज्म का ये मतलब नहीं कि आप हिंदू नहीं रहेंगे। सेक्युलरिज्म का ये मतलब है कि जब आप पब्लिक लाइफ में हैं तो आप एक सिटीज़न की हैसियत से हक मांगेंगे, आप हिंदू की हैसियत से हक, हक नहीं मांगेंगे या मुस्लिम की हैसियत से हक नहीं मांगेंगे।
जी, मुस्लिम की भी नहीं।
सेक्युलरिज्म का ये मतलब है।
जी,
और आपका जो इलेक्शन में खड़ा होने वाला भी व्यक्ति, वो अपने रिलीजन का हवाला दे के वो वोट बैंक नहीं मोबिलाइज करेगा, वो अपने हैसियत, अपने काम और अपने ट्रैक रिकॉर्ड के आधार पे स्टेट पॉलिसीज़ का उसका कितना अच्छा पक, उसकी गिरफ्त है उसकी, और कैसा वो काम करता है, कितना रिस्पॉन्सिव है, उसके आधार पे।
वोट भी नहीं मांगे।
यहाँ तो आपने इंस्टीट्यूशनलाइज इतना कर दिया है कि अच्छे भलों को बुर्का पहन के इलेक्शन लड़नी पड़ती है।
जी।
तो सेक्युलरिज्म की क्या बोले ना, उसको प्रोस्टिट्यूट से भी, प्रोस्टिट्यूट तो किया ही है सेक्युलरिज्म शब्द को, रखेल बना के रख दिया है इस्लामिस्ट की, माओइस्ट की और इवेंजेलिकल्स की, जिनका खुला एजेंडा है। सेक्युलरिज्म का आज एक ही मायना रह गया है, खुली छूट इस्लामिस्ट को और क्रिश्चियंस को कन्वर्जन करने के लिए। फ्रीडम ऑफ रिलीजन का केवल एक ही मायना है इस देश में कि इन दो ग्लोबल जिहादी ताकतों को, दोनों जिहाद करते हैं, इन दोनों जिहादी ताकतों को स्टेट सपोर्ट करेगी उनके जिहाद में, ताकि वो कन्वर्जन तेज़ी से कर सकें।
जी।
स्टेट पैसे भी देगी, स्टेट इनाम भी देगी, उनके लिए लैंड ग्रांट्स भी देगी। आज आर्मी से ज़्यादा शायद वक्फ के पास लैंड है और चर्च के पास भी प्राइम प्रॉपर्टी सारे देश की और, और मिलती जा रही है।
जी।
आप चर्च खोलना चाहें, गांव नहीं भी चाहता, फिर भी आपका डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट धक्का मार के चर्च प्लांट करवा रहे हैं। मस्जिदें जहाँ कोई मुसलमान नहीं, जहाँ कोई ईसाई नहीं, वहाँ पे भी ज़बरन सरकार की मदद से आ, ये प्लांट हो रहे हैं मॉस्क और चर्चेस। ये है सेक्युलरिज्म का अगर मतलब। तो हिंदू अगर अप, अपनी अस्मिता को सिर्फ एक्सप्रेस करना चाहे तो कहेंगे तुम कम्युनल हो। सिर्फ यही कह दो कि आ, बहुत जेनोसाइड्स हुई हैं हिंदुओं के साथ एक हज़ार ग्यारह सौ बारह सौ साल से, बहुत झेला है अत्याचार, तो आप आप फासिस्ट हैं। यानी मुंह पे ताले लगा के जियो, डर के जियो, धिम्मी बन के जियो। ये स्टेट पॉलिसी है, ये स्टेट पॉलिसी है, ये मोदी जी की भी पॉलिसी है। आवाज़ बंद करके वो सुशील पंडित जैसे लोगों से क्यों नाखुश हैं, क्यों है कि वो भी मार्जिनलाइज क्यों है सुशील पंडित आज?
जी।
इसको तो सरकार में होना चाहिए था, ये तो बीजेपी आरएसएस के हैं और इन्होंने काफ़ी भरसक सेवा की है बीजेपी आरएसएस की, पर क्यों प्रखर आवाज़ से बोलते हैं और और लियाकत भी है थोड़ी, तो ये उनके लिए बहुत भारी पड़ गया।
बिल्कुल। बिल्कुल। सच बोलते हैं।
नहीं तो इनको होना चाहिए था सरकार में, किसी कश्मीर में इन, इनको I would if I were there, मैं तो इसको चीफ मिनिस्टीरियल कैंडिडेट बनाती।
जी।
Why not? सत्तर साल तक आपने किसी हिंदू को नहीं बनने दिया। Why not Sushil Pandit as the chief ministerial candidate?
बिल्कुल। बहुत आपने परफेक्ट लाइनिंग जो अपेक्षा थी आपसे, उस दिशा में आपने हमें पहुंचाया है। हमारे दर्शकों को दिशा मिली होगी, क्या स्थितियां हैं कश्मीर में, क्यों थ्रेट हो रही है राष्ट्रवादियों को। राष्ट्रवादियों की दिशा पहले से भी।